हेलो एवरीवन, अगर आप दाद खाज खुजली से परेशान हैं तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू उपाय लेकर के आई हूँ। आपकी दाद खाज खुजली कितनी भी सालों पुरानी है, बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए इसे हम कैसे कैसे बनाएंगे, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। छोटी सी वीडियो है और जैसे मैंने आपको तरीका बताया है इसी तरीके से आप अगर इसे लगाएंगे तो आपकी चाहे कितनी भी पुरानी दाद खाज खुजली है जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो हमें लेना है नवरत्न तेल। गर्मी के मौसम में दाद खाज खुजली की परेशानी बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि हमें पसीना भी बहुत ज़्यादा आता है और जहाँ पर भी खुजली होती है वहाँ पर दाने दाने से हो जाते हैं। किसी किसी को तो ये दाद खाज खुजली सालों पुरानी रहती है, ठीक होने का नाम ही नहीं लेती है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार ये उपाय ज़रूर करके देखिएगा, आपकी ये दाद खाज खुजली बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो हमने लिया है ये एक चम्मच के करीब नवरत्न तेल और ये ली है मैंने कपूर, जो हम पूजा में यूज करते हैं ये वो वाले कपूर है। तो कपूर की हमें दो टिक्की लेनी है। तो ये मैंने कपूर की दो टिक्की ले ली है। जो कपूर की टिक्की है इन्हें हमें हाथ से ही इसका पाउडर बना करके इसमें डाल देना है, क्योंकि हाथ से अगर हम इसको अच्छे से दबाते हैं तो इसका पाउडर बन जाता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको ये रेमेडी बना करके तैयार करनी है। तो जो ये कपूर है देखिए, इसको ऐसे अच्छे से इस तरह से मसल करके आप इसमें डाल दीजिएगा और इसको अच्छे से आपको मिक्स करना है, क्योंकि गर्मी का मौसम शुरू होते ही हमें ईचिंग शुरू हो जाती है और जहाँ पर भी हमें खुजली होती है वहाँ पर अगर हम खुजाते हैं तो हमारी जो त्वचा पर दाने दाने हो जाते हैं और यही दाने हमारी खाज खुजली का रूप ले लेते हैं। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स मैं आपको एक दूसरा भी उपाय बताऊंगी जिससे आपकी खुजली की जो समस्या है, दाद की जो समस्या है, जड़ से ख़त्म हो जाएगी। एक तो आपको इसको यूज करना है, आपको नीम के पत्तों से नहाना है। नीम के पत्ते पानी में उबाल करके उससे आपको नहाना है और नहाने के बाद फ्रेंड्स आपको जहाँ पर भी आपको दाद खाज खुजली है इस तरह से आपको इसे अप्लाई करना है और देखिएगा आपको दो दिन के अंदर ही फ़र्क नज़र आएगा और एक हफ्ते के अंदर ही आपकी जो ये समस्या है जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो नहाने के बाद आपको इस तरह से लगाना है फ्रेंड्स। और आपको जो मैं दूसरा तरीका बताऊंगी, आपको दूसरा तरीका ये है कि आपको नीम के पत्ते तोड़ करके लाने हैं और उनको आपको चार पाँच लीटर पानी में उबाल लेना है और जब वो पानी ठंडा हो जाए तब आपको उससे नहाना है और नहा करके आपको इस जो ये नवरत्न तेल में हमने कपूर डाल करके मिक्स किया है उसके बाद आप इसे लगाएंगे, आपके शरीर में भी एकदम ठंडक पड़ेगी और आपकी जो खुजली की समस्या है, दाद की जो प्रॉब्लम है, बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ये आजमाया हुआ घरेलू उपाय है फ्रेंड्स, एक बार इसे आप ज़रूर यूज करके देखिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मिलती हूँ अगली नई वीडियो में अगली नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। सबको मेरी नमस्कार।